हेलो एवरीवन, आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे। और आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बीए प्रोग्राम से जो आपका सेमेस्टर थ्री और फोर में MIL हिंदी सब्जेक्ट होता है, hindi b, हिंदी गद्य उद्भव और विकास, इसका नया और latest syllabus बताने वाला हूं। कहीं आप पुराना सिलेबस तो नहीं पढ़ रहे, आप इस वीडियो से क्रॉस चेक कर सकते हैं और सिलेबस भी आपको पता चल जाएगा जो लेटेस्ट है आपका according to new syllabus. So आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आपको बताना चाहूँगा कि अगर कोई क्वेरी हो तो इंस्टाग्राम पे आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, यूज़र नेम आप सभी के सामने लिखा हुआ है, और अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप आगे मुझसे पूछ सकते हैं। तो चलिए फिर अब हम सिलेबस के बारे में डिस्कस करते हैं। तो hindi b का जो आपका सिलेबस है उसमें यूनिट एक जो है आपकी इकाई एक, इसमें आपको हिंदी गद्य उद्भव और विकास पढ़ना है। फिर आपको हिंदी गद्य के विभिन्न रूपों का परिचय पढ़ना है, और फिर आपको आत्मकथा, यात्रा साहित्य, रेखा चित्र, व्यंग्य और संस्मरण, ये टॉपिक आपको कवर करना है। फिर इकाई दो पे जब आप आते हो तो बूढ़ी काकी प्रेमचंद जी द्वारा रचित ये पढ़ना है। फिर दूसरा है इसका टॉपिक उसने कहा था, चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी का है। चीफ की दावत भीष्म साहनी जी ने लिखा है। फिर इकाई तीन पे आपको मेले का ऊंट बाल मुकुंद गुप्त ने लिखा है। सदाचार का तावीज हरिशंकर परसाई जी ने लिखा है। ठेले पर हिमालय धर्मवीर भारती जी ने लिखा है। इकाई चार में जब आप आते हो तो अंधेर नगरी जो कि भारतेंदु हरीश चंद्र जी ने लिखा है, ये आपको पढ़ना है। फिर जब आप दूसरे टॉपिक पे आते हो तो वो है बिबिया जो कि महादेवी वर्मा जी ने लिखा है। तो देखिए ये आपका hindi b का latest syllabus है। आपको एक जानकारी देना चाहूँगा कि मैंने hindi b का कंप्लीट सिलेबस कवर करवा रखा है। अगर आपको वो सारी वीडियोस देखनी है तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप जाइए, आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। ठीक है, उस लिंक पे क्लिक करके आप जितनी भी वीडियोस हैं हिंदी MIL की आप देख सकते हो, और आपके एग्जाम टाइम पे मैं आपकी अच्छे से अच्छी प्रिपरेशन भी करवा दूंगा। तो अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।